Hello students, myself Manoj Sharma, team botany CLC Sikar. Mid session test number five, आठ टेस्ट आपके टोटल होने हैं, पाँच टेस्ट आपके हो चुके हैं। I hope आपके बहुत अच्छे टेस्ट जा रहे हैं। आज का मिड सेशन नंबर फाइव BOTANY का टॉपिक आपका रहा plant embryology, biomolecule and application of botany. I hope बहुत अच्छे से आपने पेपर किया है, बहुत अच्छा आपका पेपर हुआ है। फिर भी कोई छोटी मोटी मिस्टेक आपसे हुई है बेटा तो उसको यहाँ से देख के आप अपने डाउट जो हैं वो सारे आप क्या करें, क्लियर करें। तो अपन मिड सेशन नंबर फाइव अपन BOTANY का क्या देख रहे हैं बेटा, सॉल्यूशन देख रहे हैं। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 161 की तरफ। 161 नंबर क्वेश्चन जो है वो है बेटा आपके फर्टिलाइजेशन से रिलेटेड। फर्टिलाइजेशन से रिलेटेड क्वेश्चन में आपके क्या है, एक्सटर्नल और इंटरनल फर्टिलाइजेशन जो है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में आपसे क्या कर रहा है, बात कर रहा है। देखो ये क्या कह रहा है, choose the incorrect statement about external fertilization. External fertilization जो है उससे रिलेटेड आपको क्या है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट को बेटा क्या करना है, चूज करना है। The male and female gametes are formed and release simultaneously, बिल्कुल सही है। नर व मादा युग्मक साथ साथ बनते हैं, वे मुक्त होते हैं, बिल्कुल सही बात है। दूसरा ये कह रहा है only a few gametes are released into the medium, यानी कि माध्यम में केवल कुछ युग्मक ही आपके क्या किए जाते हैं, मुक्त किए जाते हैं। ये आपके क्या है, रॉन्ग है। एनसीईआरटी का सीधा स्टेटमेंट है, क्योंकि आपके कहा माध्यम में बाहर, मीडियम में आपके बाहर आपके रिलीज हो रहे हैं क्या गैमेट्स, तो गैमेट्स जो हैं इनका आपके क्या है, सडनली फ्यूज होना होता है आपके किससे, ओवम से, और बाहर अगर ये मीडियम में रिलीज हो रहे हैं तो इनके सर्वाइवल के चांसेज वगैरह जो भी है कि आपके कौन फर्टिलाइजेशन जो है उसकी प्रायोरिटी यानी कि उसकी पॉसिबिलिटी पॉसिबिलिटी जो है उसको इंक्रीज करने के लिए बेटा यहाँ जो भी मेल गैमेट्स हैं वो बहुत आपके क्या है न्यूमरस नंबर में आपके क्या किए जाते हैं, रिलीज किए जाते हैं, ए लॉट ऑफ नंबर में आपके क्या किए जाते हैं, रिलीज किए जाते हैं। तो ये स्टेटमेंट आपका सही था, ये स्टेटमेंट बेटा आपके क्या हो गया है, रॉन्ग। फिर ये कह रहा है water is the medium in the majority of organism exhibiting external fertilization. बाह्य निषेचन दर्शाने वाले अधिकतर जीवों में माध्यम क्या होता है, जल होता है, बिल्कुल सही बात है। इसके बाद में फिर आपके कह रहा है क्या, offspring formed as a result of internal fertilization have better chances of survival than those formed outside an organism. यानी कि आपके कहा वो ऑर्गेनिज्म जिनका फॉर्मेशन आंतरिक निषेचन से उत्पन्न होने वाली संतति किसी जीव के शरीर से उत्पन्न होने वाली संतति की तुलना में आपके जीवित रहने की संभावना क्या होती है, अधिक होती है। देखो आपके क्या है, जो भी अगर मदर के अंदर आपके इंटरनल आपके क्या है जो भी डेवलपमेंट हो रहा है तो वहां जो भी आपके क्या है केयरिंग जो है वो आपके मैटरनल बॉडी द्वारा आपके क्या की जाती है, प्रोवाइड की जाती है। तो यहाँ आपके सर्वाइवल के चांसेस जो रहते हैं वो आपके क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं, बजाय किसके जो एक्सटर्नल मीडियम में आपके क्या होता है, डेवलपमेंट होता है। तो बेटा ये स्टेटमेंट भी आपके क्या है, सही है। तो it means यहाँ इनकरेक्ट स्टेटमेंट बेटा जी आपके हो गया सेकंड। तो आंसर जो आपके जाएगा वो आपके कौन सा जाएगा, सेकंड। तो यहां आंसर आपके हो जाएगा क्या, सेकंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपन आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है आपसे, आपके रिलेटेड पूछ रहा है आपके किससे, सेकेंडरी मेटाबोलाइट से रिलेटेड। सेकेंडरी मेटाबोलाइट से रिलेटेड आपके क्या कह रहा है, which of the following secondary metabolite wrongly matched, यानी कि इनमें से कौन से मेटाबोलाइट्स जो हैं वो आपके क्या हैं, रॉन्गली मैच्ड हैं। पिगमेंट्स, कैरोटिनॉइड्स, एंथोसाइनिन, वर्णक कैरोटिनॉइड्स और आपके क्या है एंथोसाइनिन। कैरोटिनॉइड जो है एसेसरी आपके फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है, जबकि एंथोसाइनिन जो है वो आपके कहां प्रेजेंट रहते हैं, वैक्यूल में, और ये फ्लावर को कलर प्रोवाइड करवाने के लिए आपके क्या रहते हैं बेटा, रेस्पॉन्सिबल रहते हैं। फिर है पॉलीमरिक सबस्टांस, बहुलक पदार्थ, रबर और आपके क्या है गम है, बिल्कुल सही है। फिर ये कह रहा है टॉक्सिन्स, एब्रिन एंड रेसिन, यानी कि टॉक्सिन्स जो है वो एब्रिन और रेसिन है, बिल्कुल सही है। तो ये भी बेटा सही है, ये भी आपके क्या है सही है, ये भी आपके क्या है सही है। फिर ये आपके कह रहा है क्या एल्केलॉइड्स, एल्केलॉइड्स में आपसे कह रहा है लेमन ग्रास ऑयल, तो ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। क्यों रॉन्ग हुआ, देखो एल्केलॉइड जो है वो है आपके मॉर्फिन हो गया, इसके अलावा कोडीन हो गया, ये आपके क्या हैं एल्केलॉइड। और लेमन ग्रास ऑयल जो है वो आपको एनसीईआरटी ने मेंशन कर रखा है, ये आपके क्या है एसेंशियल ऑयल है। क्या है, एसेंशियल ऑयल। तो it means यहां रॉन्ग जो है वो बेटा आपके कौन सा है, फोर। तो आंसर आपके क्या चला जाएगा, फोर। आई बात समझ में? तो आंसर यहां आपके क्या रहेगा, फोर। ठीक है, तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि आपके एल्केलॉइड्स जो हैं उसमें आपके कौन आएगा, कोडीन आएगा, और आपके कौन आ जाएगा, मॉर्फिन। लेमन ग्रास ऑयल जो है वो आपके क्या है, एसेंशियल ऑयल है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है क्या, आपके 163, 163 जो है, देखो इस 163 में आपसे बात कर रहा है काय की, in angiosperm each pollen grain produce two male gametes, what do these male gametes do the fertilization of a flower. आवर्त बीजियों में प्रत्येक परागकण दो नरयुग्मक उत्पन्न करता है, ये नरयुग्मक एक पुष्प के निषेचन में क्या करते हैं। देखो आपके दो मेल गैमेट होते हैं बेटा, एक तो एग सेल के साथ फ्यूज होके आपके क्या है जाइगोट बनाता है, और जाइगोट आगे फर्दर डेवलपमेंट के थ्रू आपके काय का एम्ब्रियो का क्या कर देगा, फॉर्मेशन। दूसरा जो आपके क्या होता है मेल गैमेट होता है वो आपके पोलर न्यूक्लियाई के साथ फ्यूज होके आपके सबसे पहले बनाता है पीईएन, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। इसमें आगे डेवलपमेंट होके आपके क्या का एंडोस्पर्म का क्या होता है फॉर्मेशन होता है, जो कि ये क्या है न्यूट्रिटिव टिश्यू है। ठीक है, बेसिक आपको समझ में आया। अब अपन ऑप्शंस देख लेते हैं। देखो क्या दे रहा है, each one fertilized a separate egg cell to give rise to seeds. No बेटा ये रॉन्ग है, एक आपके फर्टिलाइज होता है एग सेल से और दूसरा आपके होता है किससे, पोलर न्यूक्लियाई है जिसको अपन कहते हैं सेकेंडरी न्यूक्लियस से। One fertilized an egg cell and other fertilized another egg cell that gives rise to the tissue of the fruit. ये भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया।
Both fertilized a single egg cell, नहीं ये भी आपके क्या है, रॉन्ग है। तो आप क्या करो, one fertilized an egg cell, भाई एग सेल से जब ये आपके फर्टिलाइज्ड हो जाएगा तो क्या बन जाएगा, जाइगोट। क्या बनेगा, जाइगोट, ठीक है। दूसरा जो है वो फ्यूज होगा आपके काय के साथ, पोलर न्यूक्लियाई के साथ। सेकंड जो है ये आपके फ्यूज होगा काय के साथ, पोलर न्यूक्लियाई के साथ, और पोलर न्यूक्लियाई के साथ फ्यूज होगा तो ये आपके बना देगा पीईएन, और पीईएन से आगे बनेगा बेटा एंडोस्पर्म। क्या बनेगा, एंडोस्पर्म। और ये एंडोस्पर्म जो है वो आपके क्या है, न्यूट्रिटिव टिश्यू। तो ये आपके कह रहा है क्या, देखो ये आपसे बात कर रहा है कि पहला जो है वो तो आपके फ्यूज होगा किसके साथ, one fertilized an egg cell, बिल्कुल सही है, जो आपके जाइगोट बना देगा, and the other fertilize the cell that forms food reserve tissue, यानी कि जो एंडोस्पर्म का क्या करेगा, फॉर्मेशन। सिंपल सी बात है, एक आपके फ्यूज होगा एग सेल के साथ, जाइगोट बना के एम्ब्रियो का क्या कर देगा, फॉर्मेशन। दूसरा फ्यूज होगा पोलर न्यूक्लियाई या सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ, जो आपके बनाएगा पहले पीईएन, और ये पीईएन जो है वो आपके डेवलप हो जाएगा काय में, एंडोस्पर्म में, ठीक है। तो यहां आपके हो जाएगा one fertilized an egg cell and other fertilize the cell that forms food reserve tissue, ठीक है। यानी कि आपके एक अंड को निषेचित करता है तथा दूसरा अन्य कोशिका को निषेचित करता है, जो पोषक संग्राहक ऊतकों को क्या करता है, उत्पन्न करता है। पक्की बात। बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके है क्या, नेक्स्ट क्वेश्चन है in some fruits parthenocarpy is useless because of. देखो सबसे पहले बेटा आपको पार्थेनोकार्पी को यहां समझना होगा कि पार्थेनोकार्पी आपके है क्या। तो पार्थेनोकार्पी में आप क्या कहते हो, पार्थेनोकार्पी जो है इसमें आप कहते हो क्या, डेवलपमेंट ऑफ फ्रूट। क्या बोलते हो, development of fruit without fertilization, without fertilization, without fertilization fruit का, फ्रूट का आपके क्या हो, डेवलपमेंट हो, तो ये आपके क्या है, पार्थेनोकार्पी। क्या है, पार्थेनोकार्पी। और यहां आपके क्या है, जो भी फ्रूट होता है वो बेटा आपके कैसा होगा, सीडलेस। कैसा होता है, सीडलेस। अब ये आपसे कह रहा है in some fruits parthenocarpy is useless because of. क्यों यूजलेस है भाई, किसी में भी ईडेबल पार्ट बेटा सीड है, लेकिन पार्थेनोकार्पी से जो फ्रूट बन रहा है उसमें सीड है ही नहीं, तो फिर उसके क्या काम का हुआ ये? क्यों ईडेबल पार्ट अपने लिए क्या है इसमें, सीड, और पार्थेनोकार्पी से क्या बन रहे हैं, सीडलेस फ्रूट बन रहे हैं, ठीक है। तो जो भी आपके ईडेबल पार्ट सीड है वो आपके बनेगा ही नहीं, तो फ्रूट आपके काम का नहीं हुआ। तो यहां आपके आंसर क्या चला जाएगा, अगर इडेबल पार्ट आपके क्या है, सीड है, तो आपके पार्थेनोकार्पी जो है वो आपके क्या रहेगी, यूज लेस रहेगी। अगर आपके क्या है, खाने योग्य भाग बीज है, तो आपके लिए अनिषेक फलन जो है वो बेटा आपके क्या रहेगा, अनुपयोगी। तो यहाँ आंसर बेटा जाएगा आपके कौन सा, फर्स्ट। कौन सा जाएगा बेटा जी, फर्स्ट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है आपके नेक्स्ट क्वेश्चन 165। 165 में देखो आप क्या कहोगे, which is the called brewer's yeast. देखो ब्रीवर्स यीस्ट में आप क्या कहते हो, देखो जो आपके क्या है सैकेरोमाइसीज आपके क्या है, सेरेविसी है। ये एक तो आपके काय में काम आती है, जो भी अल्कोहलिक आपके क्या है ड्रिंक फॉर्मेशन में, अल्कोहलिक ड्रिंक फॉर्मेशन में, और अल्कोहलिक ड्रिंक फॉर्मेशन में ये आपके क्या करवाती है, फर्मेंटेशन। क्या करवाती है, फर्मेंटेशन। इसीलिए इसको अपन कहते हैं क्या, ब्रीवर्स यीस्ट। इसके अलावा देखो ये आपके क्या करवाती है, बेकरी प्रोडक्ट जो है इनकी भी आपके काय में फॉर्मेशन में क्या होती है, हेल्पफुल होती है। इसीलिए इसी को ही बेटा अपन कहते थे क्या, बेकर्स यीस्ट। इसीलिए इसको क्या बोलोगे आप, बेकर्स यीस्ट। तो it means Saccharomyces cerevisiae जो है वो ही तो आपके क्या है, ब्रीवर्स यीस्ट है, और दूसरी सैकेरोमाइसिस सर्वेसी जो है वही आपके क्या है, बेकर्स यीस्ट है। चाहे अल्कोहलिक फर्मेंटेशन से अल्कोहलिक ड्रिंक्स फॉर्मेशन की बात हो या फिर बात हो आपके बेकरी प्रोडक्ट फॉर्मेशन की, इन दोनों में ही सैकेरोमाइसिस सर्वेसी आपके क्या होता है, यूज होता है। इसीलिए इसे ब्रीवर्स यीस्ट भी बेटा अपन कहते हैं और इसे अपन क्या है, बेकर्स यीस्ट के नाम से भी जानते हैं। ओके बेटा, तो यहाँ जो भी आपको दे रखा है ये रहा थर्ड कि आपके ब्रीवर्स यीस्ट जो है वो आपके कौन हो जाएगा, सैकेरोमाइसिस सर्वेसी। तो यहाँ ब्रीवर्स यीस्ट जो आ जाएगा वो आपके क्या है, सैकेरोमाइसिस सर्वेसी। ओके बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है आपके find out the correct statement, यानी कि करेक्ट स्टेटमेंट को आपको क्या करना है, फाउंड आउट, फाइंड आउट करना है। देखो देखते हैं अपन, Himgiri variety of sugar cane, ना रॉन्ग है, हिमगिरी आपकी शुगर केन की वैरायटी नहीं है, किसकी है, वीट की। ठीक है, तो ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग। फिर है Atlas 66 high protein content wheat variety, बिल्कुल सही है। Kalyan Sona semi dwarf rice, नहीं, कल्याण सोना आपकी वैरायटी है किसकी, वापस वीट की।
फिर है आपकी परभनी क्रांति वैरायटी ऑफ राइस, नहीं वैरायटी ऑफ राइस नहीं है, ये आपके किसकी है, ओकारा यानी कि आपके लेडी फिंगर यानी कि भिंडी की आपके क्या है, किस्म है। तो यहाँ आपके क्या है, फर्स्ट रॉन्ग है, थर्ड रॉन्ग है, फोर्थ रॉन्ग है। तो राइट आंसर जो है वो आपके आ जाएगा एटलस 66, जो आपके क्या है, गेहूं की उच्च प्रोटीन युक्त आपके क्या है बेटा, किस्म। ठीक है, चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ बेटा, द नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो अपने पास है, the figure given below shows the structure of anther with its wall layers labelled A, B, C and D. Select the part correctly match with its function. यानी कि आपके क्या है, एंथर का आपको टीएस दिया हुआ है, उसमें ए बी सी डी को लेबल्ड किया गया है, इसमें ए बी सी डी को आइडेंटिफाइड अपन को करके और इसके जो भी फंक्शंस हैं उनके साथ इसको आपके क्या करना है, मैच करना है। चलो अपन बात करते हैं। देखो ए जो है वो बेटा आपके क्या है, एपिडर्मिस। ठीक है, ए जो है वो आपकी रहेगी क्या, एपिडर्मिस। बी जो है वो है आपके एंडोथीसियम, सी है आपके मिडिल लेयर और डी जो है वो है आपके क्या, टैपेटम। डी जो है वो आपके क्या है, टैपेटम। ठीक है, अब इसके फंक्शन से अपन मैच करें तो एपिडर्मिस जो है वो आपको क्या है, प्रोटेक्शन में क्या करती है, हेल्प करती है, सुरक्षा प्रदान करती है, बिल्कुल सही बात है, ये सुरक्षा प्रदान करेगी। दूसरा है endothecium helps in the dehiscence of anther to release pollen, पराग कोश के स्फुटन में मदद कर पराग कणों को आपके क्या करवाना, अवमुक्त करवाना, बिल्कुल सही है। तो ए सही हो गया, बी सही हो गया। सी आपको दे रखा है मिडिल लेयर, हाँ मिडिल लेयर है ये। Secretion of hormones and enzymes, मध्य स्तर हार्मोन्स और एंजाइम का स्रावण, नहीं एंजाइम और हार्मोन का स्रावण आपके कौन करती है बेटा, टैपिटम। तो ये सी जो है वो आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। डी जो है वो आपको टैपिटम, यानी कि डी जो है वो अपन को क्या दे रखा है, tapetum provides nutrition to microspore microspore mother cell और डेवलपिंग माइक्रोस्पोर्स। टैपिटम लघु बीजाणु मातृ कोशिका को तथा बीजाणुओं को पोषण क्या करना, प्रदान करना। तो ये भी आपके क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो यहाँ सही जो है वो है ए बी एंड डी। तो यहाँ सही जो हो जाएगा वो आपके क्या है, ए बी एंड डी। तो आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, सेकंड। ओके बेटा, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपके दे रखा है काय का, देखो एपोमिक्सिस का। तो एपोमिक्सिस के बारे में आपको पूछ रहा है। सबसे पहली बात आपको ये पता होना चाहिए कि एपोमिक्सिस आपके होता क्या है। विदाउट फर्टिलाइजेशन, क्या कह रहे हो आप, देखो विदाउट फर्टिलाइजेशन जो है, विदाउट फर्टिलाइजेशन विदाउट फर्टिलाइजेशन काय का फॉर्मेशन, सीड का क्या formation, without fertilization seed formation जो है, विदाउट फर्टिलाइजेशन सीड फॉर्मेशन जो है इसको अपन कहते हैं क्या, एपोमिक्सिस। अब देखो आपने कॉन्सेप्ट पढ़े होंगे, एपोमिक्सिस है तो क्या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, लेकिन ये मिमिक करता है आपकी किसकी, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, मिमिक करता है आपके काय की, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। कैसे करता है बेटा मिमिक? यहाँ एम्ब्रियो, फीमेल जो है उसमें एम्ब्रियो सैक फॉर्मेशन तक का आपके जो भी डेवलपमेंट है वो आपके क्या रहता है, प्रेजेंट रहता है। और जो भी सीड बनता है वो आपके किसके, फीमेल प्लांट जो है उसके आपके क्या रहता है बेटा, आइडेंटिकल। मेल का यहाँ कोई काम ही नहीं है, क्यों? मेल के कैरेक्टर आ ही नहीं सकते क्योंकि यहाँ फर्टिलाइजेशन हुआ ही नहीं है। तो इस कॉन्सेप्ट को काम में लेते हुए इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करें। देखो, what would be the genetic nature of apomictic, apomictic embryos? असंगजनन से निर्मित भ्रूण की अनुवांशिक प्रकृति किस प्रकार की होती है? तो यहां आप कहोगे क्या, आइडेंटिकल टू मेल प्लांट? नहीं, मेल प्लांट का कोई रोल ही नहीं है। आइडेंटिकल टू फीमेल प्लांट, तो ये सही है भाई, आपके मादा जनक के क्या होगा, समान होगा, ये आपके रॉन्ग हो गया था। Identical to both the male and female parents, ना। फिर है आपके ब्लेंड ऑफ पेरेंट्स, यानी कि जनकों का आपके क्या है, समिश्र, तो ये भी आपके नहीं है। तो यहाँ आंसर जो चला जाएगा वो बेटा आपके होगा कौन सा, सेकंड। ओके बेटा, बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें तो देखो आपको दे रखा है which statement is not true. Next आपको दे रखा है क्या, which statement is not true, यानी कि यहां आपको स्टेटमेंट्सों को आपको पढ़ना है और इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है उसको आपको क्या करना है, सेलेक्ट करना है। In apomixis seeds are produced without fertilization. असंग जनन में बिना निषेचन के बीजों का निर्माण होता है, बिल्कुल सही है। मैंने क्या कहा था, ये है तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिसमें विदाउट फर्टिलाइजेशन सीड का क्या होता है, फॉर्मेशन, लेकिन ये मिमिक करता है किसकी, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। क्यों? एम्ब्रियो सैक तक का फॉर्मेशन जो है वो आपके क्या रहता है, प्रेजेंट रहता है। एम्ब्रियो सैक तक का डेवलपमेंट जो है बेटा यहाँ क्या रहेगा, present. Pollen tube shows apical growth, सही बात है। यहाँ जो पॉलन ट्यूब है वो आपके क्या करती है, शीर्षस्थ वृद्धि करती है। यहाँ जो मैक्सिमम ग्रोथ होती है वो आपके कहाँ से होती है, टिप पार्ट से। क्यों? टिप पार्ट पे आपके क्या है, वेजिटेटिव न्यूक्लियस आपके क्या रहता है, प्रेजेंट रहता है, जो ग्रोथ को आपके क्या करता है, रेगुलेट करता है। फिर आपके थर्ड कह रहा है, फर्स्ट सही है, सेकंड सही है। Residual endosperm is called perisperm. ना बेटा, ये रेसिडुअल एंडोस्पर्म नहीं है, इसको अपन कहते हैं रेसिडुअल क्या हो, न्यूसिलस हो। तो रेसिडुअल न्यूसिलस जो है उसको अपन क्या कहते हैं, पेरिस्पर्म। यहाँ अवशोषी भ्रूणपोष को नहीं कहते, किसको कहते हैं, बीजांड काय जो रह जाता है उसको अपन कहते हैं क्या, पेरिस्पर्म। अगर यहाँ आपके क्या है, रेसिडुअल एंडोस्पर्म रह जाता है बेटा, तो इसको तो अपन कौन सी कंडीशन बोलते हैं, एल्बुमिनस एल्बुमिनस, या इस कंडीशन को आप कहते हो क्या, एंडोस्पर्मस कंडीशन। क्या कहते हो, एंडोस्पर्मस कंडीशन। कौन सी कंडीशन बोलते हो, endospermous. Antipodal cells are situated towards chalazal end, बिल्कुल सही है। एंटीपोडल सेल्स जो होती हैं वो आपके क्या हाँ चैलेजल एंड की तरफ होती हैं, जबकि एग एपरेटस जो होता है वो आपके किस पे होता है, माइक्रोपाइलर एंड पे। तो it means यहाँ आपके सही है वन टू और फोर्थ, तो रॉन्ग आपके हो गया कौन सा, थर्ड। तो थर्ड जो है यहाँ आपके क्या है, रॉन्ग है। तो यहाँ जो आपके क्या जाएगा, आंसर जाएगा वो आपके चला जाएगा कौन सा, थर्ड। ठीक है बेटा, अब अपन नेक्स्ट बात करें तो आप क्या कहोगे, देखो 170, 170 में आपसे मैच करवा रहा है एप्लीकेशन ऑफ BOTANY का आपके क्या है क्वेश्चन है, मैच the column का क्वेश्चन है, जो कि एक बहुत अच्छा आपके क्या है कॉन्सेप्ट है। देखो आप मैच the column, स्तंभों को क्या कीजिए, सुमेलित कीजिए। यहां स्तंभों को आपको क्या करना है, सुमेलित करना है। चलो करते हैं। पहला है आपकी फर्मेंटर्स। फर्मेंटर्स जो हैं वो आपके लार्ज वेसल्स होती हैं, बड़े बर्तन होते हैं, जहां अपन किसका जो भी आपके क्या है बायोटेक्नोलॉजी या ट्रेडिशनल जो भी आपके क्या है बायोटेक है, या अपन कहें क्या मानव कल्याण में जब आप सूक्ष्म जीवों का उपयोग करते हो तो यहाँ जो भी आपके प्रोडक्ट है उसका प्रोडक्शन आप कहाँ कमर्शियल लेवल पे लार्ज वेसल्स में करते हो, इनको अपन कहते हैं क्या, फर्मेंटर्स। तो यहाँ आपके क्या आ जाएगा, large vessels for growing microbes. तो it means इसका बेटा आपके हो जाएगा क्या, बी, यानी कि फर्स्ट जो है इसका आपके हो जाएगा क्या, बी। किंडवक जो है वो वृद्धिशील सूक्ष्म जीवों के लिए बड़ा क्या है, पात्र है। ब्रेड, तो ब्रेड बनाने के लिए बेकर्स यीस्ट जिसकी अभी बात हुई है आपके कौन, सैकेरोमाइसीज सर्वेसी आपके क्या आएगा, काम में आएगा। फिर थर्ड है एरोबिक माइक्रोब्स। एरोबिक माइक्रोब्स जो हैं, जो भी बैक्टीरिया हैं विद फंगल फिलामेंट्स, इनको आप कह देते हो क्या, फ्लॉक्स। तो एरोबिक माइक्रोब्स जो हैं वो आपके बनाएंगे क्या, वायवीय सूक्ष्म जीव जो हैं वो आपके बनाएंगे क्या, ऊर्णक। फिर है Ganga action plan. Ganga action plan और यमुना एक्शन प्लान किसने दिया था, ministry of environmental and forest ने। तो यहां बेटा आपके आ जाएगा क्या, सी। तो यहां आपके बी ए डी सी, तो देख लो आप कहां दिया हुआ है, बी ए डी और सी। तो यहां आंसर जो आपका हो जाएगा वो बेटा आपके हो जाएगा क्या, फोर्थ। देखो बेटा प्रत्येक क्वेश्चन को आप देख लो, सारे क्वेश्चन जो हैं एनसीईआरटी से उठाए हुए हैं और हर एक कॉन्सेप्ट को कवर करने की आपके क्या की गई है, कोशिश की गई है। कंप्लीटली एनसीईआरटी बेस्ड आपके क्या है बेटा पेपर। ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को कवर करने की आपके क्या की गई है, कोशिश की गई है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो वेरी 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 इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छा क्वेश्चन है जो आपको पूरे माइक्रोब्स जो है उनको आपके क्या करवा रहा है, रिवाइज करवा रहा है। ये क्वेश्चन अगर आपका सही है तो इसका मतलब आपको क्या है, माइक्रोब्स के नाम के साथ साथ आपके क्या है, इनका टाइप आपके क्या है वो भी आपको क्या है, याद है।
सबसे पहले बेटा आपको दिया हुआ है स्टेटिन्स, ठीक है। सबसे पहले आप देखें ये पूछ रहा है आपके इनमें से कितने जीवाणु से संबंधित हैं, how many are related to bacteria. तो आपको बैक्टीरिया की बात करनी है। तो स्टेटिन्स जो हैं वो आपको मिलते हैं किससे, मोनस्कस परप्यूरियस। किससे, मोनस्कस परप्यूरियस। तो ये आपके क्या है, फंजाई। क्या है बेटा, फंजाई। साइक्लोस्पोरिन ए जो इम्यूनोसप्रेसेंट होता है, यानी कि आपके क्या है, प्रतिरक्षा तंत्र को क्या करता है, संदमित करता है, ये भी बेटा एक आपके क्या है, फंजाई, ठीक है। तो दूसरा है, नेक्स्ट है आपके कर्ड। तो कर्ड आपके प्राप्त होता है L A B, lactic acid bacteria, तो ये सही है, बैक्टीरियल एक्टिविटी से रिलेटेड है। ब्लैक रॉट ऑफ क्रूसीफर, ये भी आपके किससे होता है, बैक्टीरिया से होता है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, तो ये भी आपके बैक्टीरिया से क्या है, रिलेटेड है। Red rot of sugar cane, ये आपके क्या है, फंगल डिजीज है, पॉलिटोट्राइकम, है ना, तो ये आपके क्या है, फंगल डिजीज है, ये आपके किससे होगा, फंजाई से होगा। फिर आप कहोगे एसिटिक एसिड, ये आपके किससे, एसिटोबैक्टर एसिटाई, तो ये भी आपके क्या है, बैक्टीरिया से होती है, ये ठीक है, ये आपके बैक्टीरिया। फिर है सिट्रिक एसिड, ये आपके फंजाई, कौन सी, एस्परजिलस नाइगर। इसके अलावा ब्राउन रस्ट ऑफ वीट, ये रस्ट जो है वो भी आपके किससे होगा, फंजाई से होगा। फिर है बीटी कॉटन, बेसिलस थुरिजिएंसिस, यानी कि आपके क्या है, बैक्टीरिया है। फिर आपके कह रहा है symbiotic N two fixation in legume plant, ये आपके राइजोबियम करता है, जो भी आपके क्या है, बैक्टीरिया है। तो it means one two three four और फाइव, यानी कि इससे रिलेटेड आपके कितने हैं, फाइव, यानी कि पांच। वापस देख लो, स्टेटिन्स मोनस्कस परप्यूरियस जो कि एक आपके ईस्ट यानी कि फंगस है, साइक्लोस्पोरिन ए ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम क्या है, फंगस। दही एलएबी लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया से क्या होगा, प्राप्त होगा, तो ये सही हो गया। क्रूसीफर का काला सड़न रोग, black rot of sugar crucifer दे रखा है एनसीईआरटी में, ये भी बैक्टीरियल डिजीज है। गन्ने का लालधारी रोग, red rot of sugar cane, आपके कैसे होता है, फंजाई से होता है, तो ये भी नहीं आएगा। एसिटिक अम्ल एसिटोबैक्टर एसिटाई, तो ये भी आपके क्या है, बैक्टीरियल डिजीज, बैक्टीरिया से रिलेटेड है। सिट्रिक अम्ल एस्परजिलस नाइगर, तो ये भी आपके क्या है, फंगस से होता है, ये भी नहीं आएगा। उसके बाद में है गेहूं का भूरा किट रोग, ब्राउन रस्ट ऑफ वीट, तो ये भी आपके क्या है, फंगस से रिलेटेड है, ये भी नहीं आएगा। बीटी कॉटन बेसिलस थुरिजिएंसिस सही है, इसी से रिलेटेड है। और लेग्यूम पादपों में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कौन करता है, राइजोबियम जीवाणु करता है, तो ये भी आपके किससे, जीवाणु से क्या है, संबंधित। तो वन टू थ्री फोर और फाइव, तो कितने हो जाएंगे, फाइव।
आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, पहला। देखो पूरा चैप्टर टेंथ चैप्टर जो है वो पूरा क्या हो गया, रिवाइज हो गया ना। ये सारी चीजें आपको आती हैं, इसका मतलब आपने बहुत अच्छे से इसको क्या कर रखा है, पढ़ रखा है। तो बेटा ऐसे ही एनसीईआरटी से छोटी छोटी चीजों को आपको उठाते हुए चलना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं अपन। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको दे रखा है क्या, स्टेटमेंट्स आपको दे रखे हैं और स्टेटमेंट्स में से आपके क्या है, राइट और रॉन्ग स्टेटमेंट्स आपके क्या है, चूज करवा रहा है। नीचे दिए गए कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए, रीड द स्टेटमेंट केयरफुली। फिर ये आपसे पूछ रहा है how many statement are correct, यानी कि कितने कथन सही हैं। चलो पढ़ते हैं। Mustard variety Pusa Swarnim having resistant to white rust. सरसों की किस्म पूसा स्वर्णिम श्वेत कीट रोग के प्रति आपके क्या है, प्रतिरोधकता रखती है, सही है बेटा बिल्कुल। SCP is the alternate source of protein for animal and human nutrition, यानी कि पशु तथा मानव पोषण के लिए जो आपके कौन है, सिंगल सेल प्रोटीन जो है वो एक प्रोटीन का वैकल्पिक क्या माना जाता है, स्रोत माना जाता है, तो ये भी आपके क्या है, सही है। Plant developed by the micro propagation will be the genetically different, ना जेनेटिकली डिफरेंट नहीं होंगे बेटा, जेनेटिकली क्या होंगे, सेम। अनुवांशिक रूप से मूल पादप से भिन्न नहीं होंगे, क्या होंगे, समान होंगे। तो ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। फिर आप कहोगे क्या, semi dwarf rice varieties were derived from I R eight and Taichung native first. अर्धवामन धान की किस्मों को I R eight तथा थाईचुंग नेटिव फर्स्ट से आपके क्या किया गया था, व्युत्पन्न किया गया था, बिल्कुल सही बात है। उसके बाद है फिर आपके फ्रूट्स में भी dry as in orange and mango, फल संतरे व आम की भांति शुष्क भी हो सकते हैं ना। ड्राई फ्रूट्स जो हैं उनके एग्जाम्पल आपको दे रखे हैं वहां मस्टर्ड और आपको दे रखा है ग्राउंड नट, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट जो है वो आपके क्या हो गया, रॉन्ग। ये स्टेटमेंट जो है वो आपके क्या है, रॉन्ग। फिर कह रहा है during dormancy the general metabolic activities of embryo is high. प्रसुप्ति के दौरान भ्रूण की सामान्य उपापचयी दर तेज हो जाती है। बेटा अगर डॉर्मेंसी में मेटाबॉलिक एक्टिविटीज अगर फास्ट हो गई तो ये आपके लॉन्ग टाइम तक सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा। डॉर्मेंसी में ये अपने मेटाबॉलिज्म को एकदम आपके क्या कर लेता है, स्लो कर लेता है। एनसीईआरटी की लाइन है, तो ये भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग। तो आप किसकी कितने स्टेटमेंट है टोटल, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तीन सही हैं तीन गलत हैं। तो आपसे how many statement are correct, तो कितना हो जाएगा बेटा, थ्री, यानी कि आंसर चला जाएगा आपके सेकंड। ओके बेटा, बहुत अच्छे अच्छे आप देखो इस एक सिंगल क्वेश्चन से आपके क्या है, दोनों टॉपिक जो हैं उनके कितने अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट जो हैं वो आपके क्या हो गए, क्लियर हो गए। तो हर एक कॉन्सेप्ट को आपको ध्यान से सीखना है, ध्यान से पढ़ना है और एक सिंगल क्वेश्चन भी बेटा गलत करके नहीं आना है। नेक्स्ट बेटा जी अपन बात करें तो देखो आपके क्या होगा, नेक्स्ट है 173 स्टेटमेंट का क्वेश्चन है। एक आप बात थोड़ा सा ध्यान रखना बेटा, यहाँ स्टेटमेंट के क्वेश्चन तो हैं लेकिन सारे स्टेटमेंट जो हैं वो एनसीईआरटी बेस्ड हैं। हर स्टेटमेंट आपके एक क्वेश्चन के बराबर आपके कॉन्सेप्ट को क्या करवा रहा है, क्लियर करवा रहा है। देखें आप, pollen grain shed in two cell stage in 60% angiosperm, बिल्कुल सही है, ये आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है, यानी कि ये कह रहा है 60% आवर्त बीजियों में परागकण दो कोशिकीय अवस्थाओं में क्या होते हैं, झड़ते हैं, बिल्कुल सही है। Chalaza representing the basal part of ovule, निभाग बीजांड के आधारी भाग को क्या करता है, प्रदर्शित करता है, ये भी आपके क्या है, सही है। नेक्स्ट है water hyacinth and water lily are pollinated by birds, birds नहीं आएगा बेटा, क्या आएगा, इंसेक्ट। एनसीईआरटी की डिट्टो लाइन है ये, यहां आपके क्या आएगा, कीट। एनसीईआरटी से डिट्टो लाइन उठाई गई है ये, तो ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग। जल हाइसिंथ व वाटर लिली कीट एवं वायु द्वारा क्या होते हैं, परागित होते हैं। In some seed residual nucellus is called perisperm, कुछ बीजों में अवशेषी बीजांड का पेरिस्पर्म कहलाता है, बिल्कुल सही है। Thalamus also contribute to fruit formation in apple and cashew, बिल्कुल एनसीईआरटी का कॉन्सेप्ट है। सेब व काजू में थैलेमस भी फल निर्माण में आपके क्या लेता है, भाग लेता है। फिर है embryo sac of angiosperm have seven celled and eight nucleate आपके क्या है, कंडीशन, बिल्कुल सही है। तो यहाँ स्टेटमेंट आपके क्या है, रॉन्ग, केवल और केवल कौन सा है, सी, बाकी सारे स्टेटमेंट जो हैं वो आपके क्या हैं, सही। तो आप क्या कहोगे, टोटल स्टेटमेंट है one two three four five six, six में से आपके एक क्या है, रॉन्ग है। तो ये आपसे पूछ रहा है क्या, सत्य पूछ रहा है, यानी कि करेक्ट पूछ रहा है, तो करेक्ट बेटा आपके हो जाएंगे कितने, पांच। तो आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, फोर्थ। ओके बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। हाँ बेटा, नेक्स्ट अपन देखते हैं 174। 174 में आप क्या कहोगे, how many statements are incorrect, कितने कथन आपके क्या हैं, असत्य हैं। तो देखें आप, bulbuls are large side fleshy birds which are specialised for vegetative propagation, बिल्कुल सही है। बुलबुल्स जो हैं वो लार्ज साइड फ्लैशी बर्ड्स हैं जो कि स्पेशलाइज्ड होती हैं काय की वेजिटेटिव प्रोपगेशन के लिए। बुलबुल्स बड़े आकार की मांसल कलिका हैं जो कोशिका प्रवर्धन हेतु आपके क्या हैं, विशिष्ट हैं। दूसरा आपको दे रखा है Chara is dioecious gametophyte, Chara एक लिंगाश्रयी ना, डायोसियस नहीं है, ये आपके क्या है, मोनोइसियस, तो ये आपके क्या हो गया बेटा, रॉन्ग। फिर आप कहोगे क्या, in spermatophyte pollen grain acts as the carrier of male gametes, spermatophyte में परागकण नर युग्मकों के वाहक की तरह आपके क्या करता है, कार्य करता है, बिल्कुल सही है।
Zygote is always form inside the body, युग्मनज का विकास हमेशा शरीर के अंदर होता है ना, ये जरूरी नहीं है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में कहां होता है, शरीर के बाहर होता है, तो ये रॉन्ग है। Cell which formed by meiosis is called meiocyte, अर्धसूत्री विभाजन से बनी कोशिका मियोसाइट कहलाती है ना। वो सेल जो कि मियोसिस में पार्टिसिपेट करती है, डिप्लॉइड होती है, उसको अपन कहते हैं मियोसाइट। तो ये भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग। तो बी रॉन्ग है, डी रॉन्ग है और ई रॉन्ग है। तो इनकरेक्ट आपसे पूछें तो कितने हो गए, तीन। आंसर आपके हो जाएगा बेटा सेकंड। आ रही है बात समझ में? बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या करा है देखो, मैच the column करवाया है आपसे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपके। मैच the column, स्तंभों का मिलान कीजिए। चलो भाई स्तंभों का मिलान करते हैं। लेडी बर्ड जो है वो आपके किसके लिए, बोलो, एफिड्स जो है उसके लिए आपके क्या है, प्रतिरोधी है। लेडी बर्ड आपके आ जाएगी एफिड्स के लिए, तो यहां आपके आ जाएगा थर्ड। ड्रैगन फ्लाई जो है वो आपके प्रतिरोधी होती है किसके लिए, मच्छरों के लिए, तो यहां आपके आ जाएगा फर्स्ट। ट्राइकोडर्मा जो है वो आपके किसके लिए, पादप रोग कारक जो है, पादप रोग कारक जो है उनके लिए क्या होगा, प्रतिरोधी होगा। फिर है बैक्यूलोवायरस, आर्थ्रोपोडा। भाई आपको बैक्यूलोवायरस का पता ही है, जो भी आपके जीनस है न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोसिस, उससे आपके रिलेटेड है, और ये आपके इंसेक्ट का जो भी आपके क्या है, इंसेक्ट यानी कि आर्थ्रोपोडा से रिलेटेड जो भी ऑर्गेनिज्म है उनको ये आपके क्या करता है, डिस्ट्रॉय करता है। तो यहाँ आपके क्या आ जाएगा, कीट आर्थ्रोपोड, यानी कि आपके क्या आ जाएगा सेकंड, यानी कि इंसेक्ट आर्थ्रोपोड्स। तो three one four second, three one four second, तो आपके कौन सा आंसर हो जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो देखो आपको क्या कह रहा है, how many the incorrect statement, यानी कि कितने स्टेटमेंट जो हैं वो आपके क्या हैं, इनकरेक्ट हैं। सारे के सारे बेटा एक चीज देखो, अभी टाइम कंज्यूमिंग नहीं है, सारे के सारे जो स्टेटमेंट हैं वो कहां से उठाए गए हैं, एनसीईआरटी से। एज it NCERT की क्या है, लाइनें हैं। Free living N two fixing bacteria, मुक्त जीवी नाइट्रोजन स्थिरीकारी आपके क्या हैं, जीवाणु हैं, वो आपके कौन है, एजेटोबैक्टर एंड राइजोबियम। आपकी फ्री लिविंग की बात कर रहा है तो राइजोबियम जो है वो आपके कैसा करता है, सिम्बायोटिक एन टू फिक्सेशन करता है। तो यहां ही आपके क्या हो गया बेटा, रॉन्ग हो गया। क्यों रॉन्ग हो गया, राइजोबियम आपकी क्या है, सिम्बायोटिक एन टू फिक्सेशन करता है। Hairy leaves in several plants are associated with resistant to insect pest, example resistant to jassid in cotton and cereal leaf beetle in wheat. ठीक है, तो यहां आप कहोगे अधिकांश पादपों में रोमिल पत्तियां पीड़कों के प्रति प्रतिरोधकता से संबंध रखती है, जैसे कपास में जैसिड और गेहूं में आपके क्या है, धान्य भृंग। तो ये आपके क्या है, सही है, ये आपके क्या है, राइट है।
नेक्स्ट है Himgiri is the variety of wheat which resistant to white rust. ना व्हाइट रस्ट के लिए आपके क्या है, व्हाइट रस्ट के लिए आपके कौन, जो भी आपके मस्टर्ड जो होती है, मस्टर्ड की वैरायटी जो है वो आपके क्या होती है, व्हाइट रस्ट के लिए आपके क्या होती है, रेजिस्टेंस होती है। तो ये भी आपके क्या हो गया, wrong. I A R I released spinach and bathua enrich F E and C U. देखो ध्यान से पढ़ो, आई ए आर आई निर्मित पालक व बथुआ एफ ई तथा सी यू से भरपूर था। सी यू नहीं दे रखा बेटा एनसीईआरटी ने, क्या दे रखा है, सी ए। तो यहां आपके क्या जाएगा, सी यू की जगह सी ए। तो ये आपके क्या है, wrong. Generate a whole plant from any cell is called totipotency, like sieve cell, cork cell, vessels element are the example of totipotent cell. देखो टोटीपोटेंसी आपके क्या होती है, टोटीपोटेंसी आप पढ़ते हो क्या में, पैरेन्काइमा में। अगर सेल डिफ्रेंशिएट होते हुए भी ऑलवेज डिवीजन के लिए क्या हो, एक्टिव हो, तो इनको अपन कहते हैं टोटीपोटेंसी। और टोटीपोटेंसी का नेचर जो है, या अपन कहें एक सिंगल प्लांट सेल जो है वो कंप्लीट प्लांट का आपके क्या कर दे, फॉर्मेशन कर दे, तो इसको अपन कहते हैं टोटीपोटेंसी। और टोटीपोटेंसी मेनली पाई जाती है किसमें, पैरेन्काइमा में। तो यहाँ कुछ जो है वो आपके क्या के डेड सेल के आपके क्या है एग्जाम्पल हैं, जैसे कि आपके कौन हो गया, वेसल एलिमेंट, तो ये आपके टोटीपोटेंट नहीं होते। तो it means अगर अपन यहां बात करें तो आपके पास पांच स्टेटमेंट हैं, उनमें से एक सही है तो चार आपके क्या हैं, रॉन्ग हैं। चार आपके क्या हो जाएंगे, रॉन्ग हो जाएंगे। तो यहां आंसर जो है वो आपके आ जाएगा क्या, थर्ड। ओके बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। नेक्स्ट है 177 मैच the column. बहुत इजी सा क्वेश्चन, बहुत अच्छा सा एनसीईआरटी का क्वेश्चन बेटा। Match column first with column second and select the correct option from the given codes. स्तंभ फर्स्ट को स्तंभ सेकंड से सुमेलित कर नीचे दिए गए कोड में से सही विकल्प का आपको क्या करना है, चयन करना है। पार्थेनोकार्पी क्या होती है, पार्थेनोकार्पी विदाउट फर्टिलाइजेशन क्या है, विदाउट फर्टिलाइजेशन जो है वो आपके फ्रूट का क्या होना, फॉर्मेशन होना। विदाउट फर्टिलाइजेशन आपके फ्रूट का आपके क्या है, फॉर्मेशन जो है, इसको अपन कहते हैं क्या, विदाउट फर्टिलाइजेशन आपके फ्रूट का फॉर्मेशन जो है वो आपके कहलाएगा क्या, पार्थेनोकार्पी। ठीक है, तो पार्थेनोकार्पी की आप बात करोगे तो अनिषेक फलन क्या कहोगे, बिना निषेचन बीज रहित आपके क्या बन रहा है, फ्रूट बन रहा है, सीडलेस फ्रूट विदाउट फर्टिलाइजेशन, तो इसका आपके क्या हो जाएगा, सी। बहुभ्रूणता polyembryony, more than one embryo in same seed, same seed में मोर देन वन एम्ब्रायो, तो यहां आपके क्या हो जाएगा, बी। फिर है एपोमिक्सिस, असंगतता, असंगतता आपके क्या है, बिना निषेचन बीज का आपके क्या होना, निर्माण होना, formation of seed without fertilization. Somatic embryogenesis, ये आपके क्या होगा, embryo develops from a somatic cell, तो यहां आपके क्या आ जाएगा, डी। तो यहां सी बी ए डी, ठीक है, सी बी ए और डी, तो यहां आपके आंसर हो जाएगा कौन सा, सेकंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़े तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या कह रहा है, देखो ए रिसेंट रिकॉर्ड, ये आपके एनसीईआरटी की सीधी लाइन है। A recent record of 2000 years old viable seed discovered during the archaeological excavation and King Herod's place near the Dead Sea. हाल ही का एक रिकॉर्ड 2000 वर्ष पुराने जीवनक्षम बीज का है जिसे मृत सागर के पास किंग हेराल्ड के महल की पुरातात्विक खुदाई के दौरान खोज में पाया गया था। और ये था आपकी डेट पाम, जिसको अपन कहते हैं क्या, फियोनिक्स डैक्टाइलिफेरा। ये कहां से लिया था अपन ने, डेट पाम, जिसका नाम है आपके क्या, फियोनिक्स डैक्टाइलिफेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखें तो देखो आप फ्लॉक्स, फ्लॉक्स आपके कहाँ, जो भी सीवेज ट्रीटमेंट्स जो हैं उसमें आपको दे रखा है टेंथ चैप्टर में कि फ्लॉक्स क्या हैं। तो फ्लॉक्स जो हैं वो आपके क्या हैं, फ्लॉक्स की अगर अपन बात करनी है, फ्लॉक्स की अपन बात करें, ऊर्णक की अपन बात करें तो आप क्या कह रहे हो, बैक्टीरियल आपके क्या है, मांस है, किसके साथ, फंगल फिलामेंट के साथ। तो आपके मास ऑफ बैक्टीरिया है एसोसिएटेड विद फंगल फिलामेंट्स। तो आपके क्या है, मास ऑफ बैक्टीरिया, क्या है, mass of bacteria associated with fungal filaments. Next question है आपके पास क्या, 180। देखो 180 क्वेश्चन आप देखें, चूज द इनकरेक्ट, इनकरेक्ट को आपको क्या करना है, चूज करना है। Vitamin A enrich carrot, sponge, pumpkin, vitamin A से प्रचुर गाजर, पालक और आपके क्या हैं, कद्दू हैं, ठीक है। Vitamin B enrich mustard and tomato, तो ये आपके क्या हो गया बेटा, रॉन्ग हो गया। विटामिन बी की यहां आपसे ये बात कर ही नहीं रहा। इसके अलावा विटामिन सी एनरिच बथुआ बिटरगर्ड, ये भी आपके क्या है, सही है। इसके अलावा प्रोटीन एनरिच ब्रॉड बीन्स, लबलब, फ्रेंच और आप फ्रेंच बीन, तो ये भी आपके क्या है, सही। तो आपके रॉन्ग जो है वो आपके कौन सा है, सेकंड। तो आंसर यहां आपके चला जाएगा कौन सा बेटा, सेकंड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो 181, 181 क्वेश्चन आपको देखो क्या दे रखा है, identify the correct pair of statements, यानी कि आपके क्या है, जो भी आपके सही कथनों के युग्म की आपको क्या करनी है, पहचान करनी है। White kernel of coconut is free nuclear endosperm, नारियल की सफेद गिरी साफ दे रखा है आपके कौन सा है, सेलुलर एंडोस्पर्म। कौन सा है, सेलुलर एंडोस्पर्म, कोशिकीय क्या है, भ्रूणपोष। तो आपके ये आपके क्या हो गया, wrong. In dioecious plant autogamy is prevented but geitonogamy occurs. एक लिंगाश्रयी पादपों में स्वयुग्मन अनुपस्थित तथा सजात पुष्पी परागण पाया जाता है ना।
भाई आपके कह रहा है जब आपके क्या है, मान लो ये प्लांट जो है इसमें ओनली आपके क्या है, मान लो फीमेल फ्लावर है, तो ना तो इसमें आपके ऑटोगेमी हो सकती है, ना ही इसमें आपके क्या हो सकती है, जिटेनोगेमी। तो ये भी आपके क्या हो गया बेटा, रॉन्ग हो गया, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके है क्या, cleistogamous flowers are always self pollinated. तो क्लिस्टोगेमस फ्लावर आपके वो फ्लावर होते हैं जो कभी भी ओपन नहीं होते। भाई क्लिस्टोगेमस फ्लावर्स आर ऑलवेज आपके क्या हैं, सेल्फ पॉलिनेटेड हैं। अनुन्मल्य पुष्प सदैव आपके क्या होते हैं, स्वपरागित होते हैं। तो अनुन्मिल्य पुष्प हैं कौन से, जो कभी खुल ही नहीं रहे, तो इनमें आपके क्या है चांसेज जो होगा वो आपके किसका होगा, सेल्फ पॉलिनेशन का। तो ये आपके क्या है, सही है। अनुन्मिल्य पुष्प सदैव क्या होंगे, स्वपरागित। Castor is an endospermic seed, अरंडी एक भ्रूणपोषी आपके क्या है, बीज है, तो ये भी आपके क्या है, सही है। तो यहाँ सही जो हो जाएंगे, क्या पूछा है आपसे, सही पूछा है, तो सही यहाँ आपके होंगे बेटा कौन सा, थर्ड एंड फोर्थ। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो 182, 182 में आपके क्या है, आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन से रिलेटेड आपके क्या है क्वेश्चन है। इसमें आपसे बात कर रहा है क्या, while planning for an artificial hybridization program involving dioecious plant, which of the following step would not be relevant? एक लिंगाश्रयी पादपों में कृत्रिम संकरण के दौरान निम्न में से कौन सा पद सम्मिलित नहीं किया जाता? भाई आपकी एक लिंगाश्रयी पादप यानी कि आपके क्या है, एक लिंगाश्रयी पादप में केवल और केवल वन सेक्स ऑर्गन जो है वो आपके क्या है, प्रेजेंट है, ठीक है। तो आपको साफ दे रखा है डायोसियस प्लांट है जिसमें ओनली और ओनली आपके क्या है, तो मेल पाया जा रहा है या क्या पाया जा रहा है, फीमेल। तो कह रहा है बैगिंग ऑफ फीमेल फ्लावर, ये तो आपको करना ही पड़ेगा। Dewering of pollen on stigma, dusting of pollen on stigma, वर्तिकाग्र पर परागकणों का छिड़काव करना पड़ेगा। ईमैस्कुलेशन, देखो ईमैस्कुलेशन आप क्या करते हो, जो भी बाइसेक्सुअल फीमेल फ्लावर होता है उसमें जो भी मेल है उसको मैच्योरेशन से पहले, एंथर जो है उसको मैच्योरेशन से पहले आपके फोर शेप से आप क्या कर देते हो, इसको हटा देते हो। तो ये आपके करने की जरूरत ही नहीं है, क्यों? क्योंकि प्लांट पहले ही आपके क्या है, यूनिसेक्सुअल है, तो इसकी आपको नीड नहीं होगी। तो यहां आंसर आपके चला जाएगा बेटा कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट जो है वो आप देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पॉलिनेशन से रिलेटेड आपको दे रहा है और ये वेलिस्नेरिया से रिलेटेड आपसे क्या कर रहा है, क्वेश्चन कर रहा है। तो ये आपसे देखो क्या कह रहा है, both in tape grass Vallisneria, फीता घास में वेलिस्नेरिया में, both male and female flowers break from the plant and float on the surface of water. यहां ध्यान रखना, देखो ब्रेक डाउन जो होता है वो आपके कौन होता है, मेल फ्लावर, और ये आपके धीरे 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 फीमेल की स्टिग्मा जो होती है वो पानी की सरफेस से आपके ऊपर होती है, तो इसीलिए अपन कहते हैं वाटर की सरफेस से ऊपर आपके क्या हो रहा है, पॉलिनेशन हो रहा है, तो इसीलिए इसको अपन कहते हैं एपी हाइड्रोफिली। क्यों? सरफेस के क्या है, ऊपर है। यहाँ मेल जो है वो टूट के कहां तक पहुंचता है, फीमेल तक। तो यहां कहोगे only the female flowers break from the plant while the male flowers are brought to the surface by the long stalks. केवल मादा पुष्प पादप से ना, मादा पुष्प नहीं टूटता। Only the male flowers break from the plant and rise to the surface while the female flowers are brought to the surface by a long pedicels. केवल नर पुष्प आपके पादप से टूटकर अलग हो जाता है और जल की सतह पर तैरता है, जबकि मादा पुष्प एक लंबे पुष्प वृंत द्वारा सतह पर क्या किया जाता है, लाया जाता है। तो कौन सा हो जाएगा answer? Third. Only of the two types of flowers can break, ना ये भी आपके क्या है, रॉन्ग है। तो यहां आंसर जो जाएगा बेटा वो आपके होगा कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट आपको दे रखा है, देखो एनसीईआरटी का सीधा सा एग्जांपल है बेटा। यहां आपसे मोनोइसियस और डायोसियस का आपके क्या पूछ रहा है, एग्जाम्पल पूछ रहा है। तो यहां आप क्या कहोगे, which of the following pair correct correctly represent the monoecious and dioecious condition of the plant. तो मोनोइसियस और डायोसियस कंडीशन जो है इसको आपके मोनोइसियस कंडीशन एनसीईआरटी ने आपको बता रखी है किसमें, कुकरबिट में, और डायोसियस कंडीशन जो है वो आपको बता रखी है किसमें, पपाया में। तो यहाँ आंसर जो चला जाएगा वो आपके होगा कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके क्या है 185 question, which of the following method is commonly used to maintain the genetic traits for a given plant. निम्न में से कौन सी एक विधि एक दिए गए पादप में अनुवांशिक संगठन को बनाए रखने हेतु उपयोग में ली जाती है। अब यहां थोड़ा सा सोच के क्वेश्चन करना आप, यहां आप कह रहे हो कि यहां वेरिएशंस नहीं आनी चाहिए, और ये बात समझ में देखो क्या कह रहा है, अनुवांशिक संगठन को बनाए रखने हेतु, यानी कि आपके क्या है, आपको मेंटेन रखना है जेनेटिक ट्रेट्स को, ठीक है। तो यहां वेरिएशंस आपको क्या करने हैं, लो करने हैं। तो आप क्या कर सकते हो, by propagating through the seed germination. बेटा सीड जो है वो तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है उसका क्या है, प्रोडक्शन है, तो इससे तो आपके वेरिएशन आएंगे, तो ये तो आपके आंसर हो ही नहीं सकता। By propagating through vegetative multiplication, एक कायिक गुणन द्वारा आप क्या करवाएं, प्रवर्धन करवाएं। कायिक सेल को लोगे तो यहां आपके क्या है, क्रॉसिंग ओवर जो है वो आपके हुई नहीं, तो वेरिएशंस आएंगे ही नहीं, मियोसिस हुआ ही नहीं है, तो यहां आप कहोगे क्या, ये आपके क्या हो जाएगा, ठीक। बाय जनरेटिंग हाइब्रिड्स, हाइब्रिड्स तो बनाए ही वो जाते हैं ना जो आपके क्या है, दो अलग अलग कैरेक्टर वाले आपके क्या है ऑर्गेनिज्म जो है उनको आपके क्या है, उनसे आपके हाइब्रिड्स का क्या किया जाता है, फॉर्मेशन किया जाता है। तो यहां तो आपके क्या है, अनुवांशिक संगठन आपके स्तर रहा ही नहीं, तो ये भी नहीं हो सकता। By treating the seed gamma radiations, gamma radiations क्या लाती हैं, म्यूटेशन लाती हैं, और म्यूटेशन से क्या होते हैं, चेंजेज होते हैं, तो ना तो ये हो सकता, ना ये हो सकता, ना ये हो सकता, तो आंसर आपके जाएगा कौन सा, सेकंड।
नेक्स्ट अपन बात करें बेटा तो आपके क्या है, मैच द फॉलोइंग, उपरोक्त को उपरोक्त का मिलान कीजिए। चलो करते हैं मिलान। देखो आप सबसे पहले दिया हुआ है आपको हाइपोकोटाइल। हाइपोकोटाइल क्या होता है, देखो बेटा एम्ब्रायोनिक एक्सिस में जब आप बात करोगे तो ये आपके क्या है, दो कॉटिलिडन्स हैं। ये अपर पार्ट जो है वो एपिकोटाइल है जो टर्मिनेट होता है प्लूम्यूल पे, और लोअर पार्ट जो है वो आपके क्या है, हाइपोकोटाइल है जो टर्मिनेट होता है आपके किस पे, बोलो रूट टिप पे। आ रही है बात समझ में? ये आपके क्या है, रेडिकल, और आपके क्या बनाएगा, रूट टिप। ये आपके क्या बनाएगा, सूट टिप, और आपके क्या बना देगा, प्लूम्यूल। तो यहां आपके फर्स्ट हाइपोकोटाइल जो है उसमें आपके आ जाएगा रेडिकल और रूट टिप, यानी कि इसका आपके हो गया कौन सा, फिफ्थ। फर्स्ट का है फिफ्थ। हार्ट शेप, ये आपके किसकी, एम्ब्रायो जो है उसकी कंडीशन को बता रहा है, heart shape, torpedo, H shape, spherical यानी कि गोलाकार, ये सब आपके क्या है, भ्रूण है। तो यहां आपके आ जाएगा क्या, चार। फिर है मासल फल, तो मासल फल तो आपके ऑरेंज और आम है, जबकि ड्राई फ्रूट्स मूंगफली और आपके क्या दे रखा है, सरसों। तो यहां आपके क्या हो जाएगा, अमरूद और संतरा, यानी कि आपके क्या आ जाएगा, सिक्स। परिभ्रूणपोष यानी कि पेरिस्पर्म जो है वो आपके पाया जाता है ब्लैक पेपर एंड बीट में, काली मिर्च और चुकंदर में, तो यहां आपके आ जाएगा सेकंड। फिर है एपिब्लास्ट अधिकोरक, ये आपके क्या है, मोनोकॉट में हासित बीज पत्र, यानी कि आपके क्या है, रिड्यूस्ड आपके क्या होता है, कॉटिलिडन्स। तो यहां आपके आ जाएगा क्या, फर्स्ट। तो it means यहां हो जाएगा फाइव, फिर है फोर, भाई इसका आपके क्या हो जाएगा, हृदयाकार फोर, फिर आपके क्या है, इसका आपके क्या है, सिक्स। तो आपके फाइव फोर सिक्स सेकंड और फिर आपके क्या होगा, फर्स्ट। तो ये आपको दे रखा है फाइव फोर सिक्स सेकंड और फर्स्ट। तो आंसर आपके हो जाएगा कौन सा बेटा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं। देखो देखो बेटा next question 187, identify the following diagram A B C and D and found out find out the correct statement. दिए गए चित्रों में क्रमशः ए बी सी डी को पहचानते हुए निम्न में से सही समूह को चुनिए। पहले आप ए बी सी डी को पहचाने बेटा। ये जो है वो आपके क्या दे रखा है, ए जो है वो है हाइपोकोटाइल। क्या है, हाइपोकोटाइल। तो ए के नीचे अपन लिख रहे हैं क्या, हाइपोकोटाइल। एनसीईआरटी का डायग्राम है एज it hypocotyl. ये आपके क्या है, shoot apical meristem, as it आपके एनसीईआरटी से उठाया हुआ है, सूट एपिकल मेरिस्टेम। डी जो है वो है बेटा आपके एंडोस्पर्म, और ये जो है वो आपके क्या है, प्लूम्यूल है, तो इसके ऊपर आपके क्या हो जाएगा, कॉलियोप्टाइल।
ये आपके क्या हो जाएगा, कॉलियोप्टाइल। अब अपन मैच कर लेते हैं, देखो ए हाइपोकोटाइल, बी आपके क्या है एंडोस्पर्म ना, बी आपके सूट एपिकल मेरिस्टेम है। फिर आपके दे रखा है सी एंडोस्पर्म, सी जो है वो आपके कॉलियोप्टाइल है, रॉन्ग हो गया। थर्ड में दे रखा है बी जो है वो आपके क्या है सूट एपिकल मेरिस्टेम, ठीक है, और डी जो है वो आपके क्या है एंडोस्पर्म। तो यहाँ आपके थर्ड जो है उसको करेक्ट क्या किया गया, गया है, मैच किया गया है, जबकि ए सूट एपिकल मेरिस्टेम ना, ए आपके क्या है हाइपोकोटाइल। तो यहाँ सही आंसर जो होगा वो बेटा आपके होगा कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट अगर अपन बढ़ते हैं 188 की तरफ, तो 188 में देखो आपसे क्या कह रहा है ये, in the embryo of a typical dicot and a grass true homologous structures. तो ट्रू होमोलोगस स्ट्रक्चर्स जो हैं वो आपके कौन सी हो जाएंगी, देखो सबसे पहले आपको दे रखा है क्या, कॉलियोराइजा एंड कॉलियोप्टाइल, नहीं भाई आपके किसमें पूछ रहा है ये देखो ना, the embryo of a typical dicot and a grass. तो ग्रास में और आपके क्या है अपन कहें मोनोकॉट और डाइकॉट में आपके किसको होमोलोगस स्ट्रक्चर्स को पूछ रहा है। तो यहाँ होमोलोगस स्ट्रक्चर्स बताओ आपके कौन होंगी, कॉलियोराइजा कॉलियोप्टाइल नहीं सब, कॉलियोप्टाइल एंड स्कूटेलम नहीं, कॉटिलिडन्स, और वहां सिंगल कॉटिलिडन को अपन क्या बोलते हैं, स्कूटेलम। तो यहाँ आपकी समजात संरचनाएं जो हैं वो आपके कौन है, बीजपत्र। भाई डाइकॉट में जिसको बीजपत्र बोलते हैं, मोनोकॉट में उसी को ही अपन क्या कर देते हैं, स्कूटेलम। तो आंसर जो हो जाएगा वो बेटा आपके हो जाएगा कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं 189 की तरफ, ठीक है। 189 देखो आपसे क्या कह रहा है, बहुत अच्छा सा आपके क्या है क्वेश्चन है। 189 में आपको क्या है प्लांट ब्रीडिंग का आपके क्या है सीक्वेंस बताना है। तो प्लांट ब्रीडिंग का आप सीक्वेंस बताओगे तो देखो आप क्या कहोगे, सबसे पहले आप कलेक्शन करोगे काय का, वायबिलिटी का। तो विभिन्नताओं का आप क्या कर लोगे सबसे पहले संग्रहण। तो पहले विभिन्नताओं का क्या हो गया संग्रहण, फिर विभिन्नताओं का आप संग्रहण करके कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी करके इसके बाद आप करोगे क्या, evaluation and selection of parents. तो फिर आपके क्या आ जाएगा सी। सी के बाद आप लोगे क्या, अगर अपन बात करें तो उसके बाद करोगे cross hybridization among the select parent selected parents. तो यहां आपके क्या आ जाएगा ई। ई के बाद में आप क्या करोगे, selection and testing of superior superior recombinations. तो यहां आपके क्या आ जाएगा बी, और बी के बाद आपके क्या हो जाएगा testing, release and commercialization of new cultivars. तो फिर आपके क्या आ जाएगा डी। तो ए सी ई बी डी ये आपके कहां दे रखा है, ए सी ई बी और डी। तो आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, थर्ड। ओके बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। देखो 190 बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वही स्टेटमेंट वाइज एनसीईआरटी के सेम स्टेटमेंट, और यहाँ आपसे पूछ रहा है देखो SCP is the alternate source of proteins for animal and human nutrition. SCP मानव पोषण एवं जंतु हेतु प्रोटीन का क्या है, वैकल्पिक स्रोत है, ठीक है। फिर है spirillum is mostly use as SCP due to the high protein, minerals, fat, carbohydrate and vitamin contents. उच्च प्रोटीन, वसा, खनिज, कार्बोहाइड्रेट व विटामिन्स के कारण, यहाँ इसको आप ध्यान से पढ़ो, स्पाइरिलम बैक्टीरिया होता है, यहाँ आप क्या आएगा, क्या स्पाइरुलिना, क्या आएगा, स्पाइरुलिना, तो इसीलिए आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। Apical and axillary meristems are used as explant for producing virus free plants and PTC. PTC में प्लांट टिश्यू कल्चर में विषाणु मुक्त पादप उत्पादित करने हेतु शीर्षस्थ व कक्षस्थ विभज्योतक कर्तोतक के रूप में आपके क्या किए जाते हैं, प्रयोग किए जाते हैं, तो ये भी आपके क्या हो गया, सही हो गया। Yellow mosaic virus and powdery mildew resistant mung bean is produced through the mutation breeding. पीला मोजेक विषाणु व चूर्णिल आसिता प्रतिरोधी मूंग बीज उत्परिवर्तन द्वारा आपके क्या प्रजनन द्वारा क्या की गई थी, उत्पादित की गई थी, ये भी आपके क्या है, सही है। तो रॉन्ग आपके हो जाएगा कौन सा, सेकेंड, ठीक है बेटा। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन आपके हो जाएगा कौन सा, आपके क्या है, इनको आपके सीक्वेंस में ही आपके क्या करवा रहा है, सीक्वेंस में इसको आपके क्या करवा रहा है, सही ऑर्डर में इसको आपके क्या करवा रहा है, मैच करवा रहा है। चलो मैच कर देते हैं सही ऑर्डर में। सबसे पहले देखो आपके क्या होगा, ये जो निषेचन जो है, फर्टिलाइजेशन जो है, इसका सही क्रम पूछा है। तो सबसे पहले बेटा आपके क्या होता है, मेल गैमेट क्या किए जाते हैं, रिलीज किए जाते हैं, कहां से, मेल प्लांट से। तो सबसे पहले बेटा आपके होगा क्या, पॉलिनेशन। तो सबसे पहले होगा क्या, पॉलिनेशन। पॉलिनेशन के बाद में फिर आपके क्या है, एंट्री ऑफ पॉलन ट्यूब होगी कहां, ओव्यूल में। तो आपके आ जाएगा ई। ई के बाद में आपके क्या है, पॉलन ट्यूब में एंट्री करने के बाद में ये रिलीज कर देगा किसको, मेल गैमेट को, यानी कि आपके क्या हो जाएगा, डी। इसके बाद फिर आप बात करोगे तो फिर आपके क्या होगी, सिनगेमी। सिनगेमी यानी कि क्या हो जाएगा, एफ। और इसके बाद आपके होगा क्या, डबल फर्टिलाइजेशन, यानी कि आपके क्या हो जाएगा, सी। तो B E D F C ये आपको कहां दे रखा है, बी ई डी एफ और सी। तो यानी कि आंसर जो है वो आपके हो जाएगा दो। बेटा सिंगल क्वेश्चन सिंगल स्टेटमेंट आपके एनसीईआरटी के बाहर से नहीं लिया गया है। सिंगल क्वेश्चन और सिंगल स्टेटमेंट भी हंड्रेड परसेंट पेपर जो है वो आपके एनसीईआरटी क्या है, बेस्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर तरफ तरफ अपन बढ़ते हैं। देखो नेक्स्ट आपको देखा है part of endosperm liquid, part of endosperm remains liquid in coconut because, क्या कह रहे हो आप, देखो नारियल में भ्रूणकोश का भाग तरल बना रहता है, क्यों? क्यों बना रहता है भाई? यहां आपके क्या है, लगातार एफ एन डी होते हैं, यानी कि आप क्या कहते हो, एक से आपके कितने न्यूक्लियस बनेंगे, दो, दो से चार, चार से पांच। लेकिन इनके चारों तरफ अगर वॉल का फॉर्मेशन हो जाता, साइटोकाइनेसिस हो जाता, तो ये एंडोस्पर्म आपके कैसा हो जाता, सेलुलर। लेकिन ये अभी भी तरल बना हुआ है न्यूक्लियर एंडोस्पर्म, क्यों है? क्योंकि आपके किसको न्यूक्लियो, न्यूक्लियस डिवीजन जो है या कैरियोकाइनेसिस जो है वो आपके फॉलो नहीं किया जा रहा है, किसके द्वारा, साइटोकाइनेसिस के द्वारा। तो karyokinesis is not followed by cytokinesis. केंद्रक विभाजन कोशिका द्रव्य विभाजन का आपके अनुसरण नहीं करता, तो karyokinesis is not followed by cytokinesis. केंद्रक विभाजन कोशिका द्रव्य विभाजन का आपके अनुसरण नहीं करता है। उसके बाद में फिर अपन बात करें नेक्स्ट जो अपन को क्वेश्चन दे रखा है वो आपके रहेगा क्या, during cheese making and production of beverage main gas production आपके क्या है, during the cheese making and production of beverage in the main gas produced by, कौन सी प्रोड्यूस होती है बेटा, CO2। फिर आप कहोगे while during anaerobic digestion of, किसका करते हैं एनारोबिक डाइजेशन ऑफ, सेलुलोज। तो यहां आप क्या जाएगा क्या, सेलुलोज। मटेरियल लार्ज अमाउंट, भाई सेलुलोज का आपके एनारोबिक डाइजेशन होता है तो CH4 का लार्ज अमाउंट आपके क्या होता है, प्रोड्यूस होता है। तो CO2, cellulose और CH4, तो आपके कहाँ है देखो CO2, cellulosic और आपके क्या हो जाएगा CH4। तो आंसर आपके आ जाएगा कौन सा, फोर्थ। ठीक है बेटा, तो आंसर आपके हो जाएगा क्या, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर अपन देखें तो ये आपके क्या है, सीधा सीधा बायोमोलिक्यूल का एनसीईआरटी से फिगर उठाया गया है बेटा, और ये आपको अच्छी तरह पता होगा ये फिगर जो है वो आपके किसका है, कोलेस्ट्रॉल का। किसका फिगर है बेटा, कोलेस्ट्रॉल का। तो यहां आप कहोगे ये पूरी स्ट्रक्चर जो है वो आपके क्या दे रखी है, कोलेस्ट्रॉल है, और कोलेस्ट्रॉल जो है वो आपके किसका, सेल मेम्ब्रेन जो है उसका आपके क्या है, कंपोनेंट है। ये कंपोनेंट है आपके किसका, सेल मेम्ब्रेन का। It means यहां आंसर जो आपके होगा वो आपके क्या है, फर्स्ट। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके क्या है, देखो बहुत अच्छा वही एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन। आप क्या कहते हो, inhibition of succinate dehydrogenase by the malonate in the example of. देखो ये जो मेलोनेट है वो सक्सीनेट डिहाइड्रोजनेज, जैसे ये आपके क्या है, एंजाइम है, ये आपके क्या है, सक्सीनेट डिहाइड्रोजनेज। यहां आपके कौन बैठा हुआ है, मेलोनेट बैठा हुआ है, और यहां आपके बैठा हुआ है सक्सीनेट। तो ये इसकी एक्टिव साइट जो है इससे अटैच होने के लिए, इसकी एक्टिव साइट से अटैच होने के लिए मेलोनेट सक्सीनेट के साथ आपके क्या करता है, कंपटीशन शो करता है। यानी कि यहां ये एक्टिव साइट पे आएगा तो एक्टिव साइट को इसने घेर लिया, मींस यहां ये मेलोनेट सबस्ट्रेट तो है नहीं तो प्रोडक्ट में आपके बदल नहीं पाएगा, लेकिन यहां आपके सक्सीनेट के जुड़ने के लिए जगह आपके क्या कर दी है, कम कर दी है। तो यहां इसने आपके काय को इस सक्सीनेट से कंपटीशन करके इसकी एक्टिविटी जो थी, सक्सीनेट डिहाइड्रोजनेज की एक्टिविटी जो थी, उसको आपके क्या कर दिया, डिक्रीज कर दिया, जिसको अपन कहते हैं क्या, कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन। इसको आपके क्या कहा जाता है, कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन। नेक्स्ट जो है वही एनसीईआरटी का बहुत अच्छा क्वेश्चन बेटा, एंजाइमेटिक रिएक्शंस की आपको बात कर रहा है। तो एंजाइमेटिक रिएक्शंस में आप क्या कहते हो, एंजाइम जो है वो आपके क्या होते हैं, बायोकैटलिस्ट होते हैं, जो कि आपके क्या है, रेट ऑफ रिएक्शंस को आपके इंक्रीज कर देते हैं, या बायोलॉजिकल रिएक्शन की रेट जो है उसको इंक्रीज कर देते हैं। कैसे, किसको डिक्रीज करके, जो एक्टिवेशन एनर्जी जो है, सक्रिय ऊर्जा जो है उसको आपके क्या करके, डिक्रीज करके। तो यहां आप कहोगे देखो यहां आपके क्या है, एक्टिवेशन एनर्जी दे रखी है, तो जब तक आपके कौन नहीं होगा, एंजाइम नहीं होगा, तब तक एक्टिवेशन एनर्जी क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी। एंजाइम के आते ही एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो जाएगी, कम। तो यहां आपके क्या है, ये एक्टिव एक्टिवेशन एनर्जी जाता है, तो यहां एंजाइम आपके क्या है, एब्सेंट। यहां एंजाइम जो है वो आपके क्या है, एब्सेंट है, जबकि यहां एंजाइम आपके क्या है, प्रेजेंट। यहां एंजाइम आपके क्या रहेगा, प्रेजेंट। तो देख लें आप, एक्स में आपके एंजाइम प्रेजेंट है, एक्टिवेशन एनर्जी विद एंजाइम, फिर है एक्टिवेशन एनर्जी विदाउट एंजाइम। तो आंसर बेटा आपके यहां चला जाएगा कौन सा, सेकंड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको दे रखा है वो है 97। 97 जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आपकी क्या है, क्वेश्चन है। यहां थोड़ा सा आपको बायोमोलिक्यूल के साथ साथ नॉलेज होना चाहिए किसका, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है बेटा, इसको आप कभी ना भूलें। एंजाइम आर बायोकैटलिस्ट, सही है, एंजाइम बायोकैटलिस्ट है। They catalyse the biochemical reactions in general, they reduce activation energy the reactions. भाई आपके एंजाइम बायोकेमिकल है या बायोकैटलिस्ट हैं जो कि आपके एक्टिवेशन एनर्जी को डिक्रीज करके रेट ऑफ रिएक्शन को क्या कर देते हैं, हाई कर देते हैं, बिल्कुल सही है। Many physiological process are enzyme mediated, बहुत सारे फिजियोलॉजिकल प्रोसेस जो हैं वो एंजाइम मीडिएटेड होते हैं। Some examples of enzyme mediated reactions are given below. Which among these does not belong this category? ये कह रहा है कि यहां आपके ये बायोलॉजिकल रिएक्शंस को तो आपके क्या कर रहा है, इंड्यूस कर रहा है, यानी कि कैटलाइज कर रहा है, लेकिन ये आपके क्या है, एंजाइम नेचर यानी कि प्रोटीन नेचर का नहीं है। डाइजेशन ऑफ प्रोटीन, प्रोटीएज करते हैं, बिल्कुल इसी कैटेगरी के हैं।
Unwinding of two strands of DNA, DNA की अनवाइंडिंग जो है उसको आपके कौन करता है? हेलिकेज करता है, वो भी आपके इसी कैटेगरी का है। भाई यहां आपकी कौन आएगा? प्रोटीएज, जो प्रोटीन है, प्रोटीएज जो आपके क्या है? प्रोटीन। यहां हेलिकेज, ये भी आपके क्या है? प्रोटीन है। इसके बाद सुक्रोज का जल अपघटन, ये भी आपके सुक्रेज करेगा, तो ये भी आपके क्या है? सुक्रेज है। पेप्टाइड बंध का निर्माण बेटा कौन करता है? ध्यान करो, पेप्टिडिल ट्रांसफरेज। कौन करता है? पेप्टिडिल ट्रांसफरेज। और पेप्टिडिल ट्रांसफरेज की तरह आपके काम करते हैं twenty three S R R N A और twenty eight S R R N A. और यहाँ आर आर एन ए जो है वो एंजाइम की तरह काम करता है, तो इनको बेटा ये एंजाइम ना होके क्या होते हैं? राइबोजाइम। क्या होते हैं? राइबोजाइम। तो यहां आंसर जाएगा कौन? फोर्थ। आ रही है बात समझ में? क्यों गया? क्योंकि यहां पेप्टिडिल बॉन्ड फॉर्मेशन आपके एंजाइम नहीं कर रहा है, कौन कर रहा है? R R N A, twenty three S R R N A और आपके twenty eight S R R N A, जिनको अपन क्या कहते हैं बेटा? राइबोजाइम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा आपके क्या है क्वेश्चन है, वही बॉन्ड फॉर्मेशन आपसे पूछ रहा है। ये बॉन्ड को आप आसानी से क्या कर सकते हो, देखो पहचान सकते हो। कैसे पहचानोगे? दो न्यूक्लियोटाइड, एक ये न्यूक्लियोटाइड हो गया, दूसरा ये न्यूक्लियोटाइड हो गया, इन दोनों के बीच में जो बॉन्ड बनेगा उसको अपन कहते हैं क्या? बोलो बताओ क्या कहते हैं? फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड या डाइएस्टर बॉन्ड। क्या बोलते हैं इसको? Diester bond. और डाइएस्टर बॉन्ड के बीच में कौन आ रहा है? फॉस्फेट। तो इसको अपन क्या कह देते हैं? Phosphodiester bond. जबकि यहां जो भी आपके एन बेस होते हैं उनके बीच में आपके कौन सा बॉन्ड बनता है? H bond. कौन सा बॉन्ड बनेगा? H bond. तो यहां आपके आ जाएगा phosphodiester bond and hydrogen bond. तो यहां आंसर जो है वो आपके क्या हो जाएगा? सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा आप देखो, नेक्स्ट आपके कह रहा है माइचेलिस मेंटिस कांस्टेंट। ये आपके बहुत अच्छा क्वेश्चन है। माइकेलिस मेंटन नियतांक जो है वो आपके क्या है? सबस्ट्रेट का वो कंसंट्रेशन जिसपे आपके का एक अभिक्रिया का जो मैक्सिमम वेग है, अभिक्रिया की जो मैक्सिमम वेलोसिटी है वो इसकी आपके क्या हो? हाई हो। तो यानी कि ये सबस्ट्रेट की आपके वो कंसंट्रेशन है जिस कंसंट्रेशन पे किसका वी मैक्स अपना आपके क्या होता है? हाफ होता है। तो ये आपके कह रहा है substrate concentration at which the reaction attains half of its maximum velocity. क्रियाधार की वह सांद्रता जिस पर अभिक्रिया का वेग इसके अधिकतम वेग का आपके क्या होता है? आधा होता है। तो यहां आंसर जो हो जाएगा वो बेटा आपके हो जाएगा कौन सा? Third. Next question and last question देखो, यहां आपसे क्रोमोसोम के नंबर बेटा आपके क्या करवा रहा है, ये कैलकुलेट करवा रहा है। If the nucellus cell, if the nucellus cell in an angiosperm contain 24, nucellus जो है वो आपके कैसा होता है? 2n।
न्यूसिलस है आपके टू एन और टू एन क्रोमोसोम का नंबर है आपके कितना, 24। The number of chromosome present in pollen grain, pollen grain बेटा आपके एन होता है, कैसा होता है, एन, तो इसमें 12, इसका आपके क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, यानी कि इसमें कितने आ जाएंगे, 12। एंडोस्पर्म थ्री एन होता है, भाई यहां से आप एन निकालोगे तो एन कितना हो गया, 12, तो यहां ये एन है तो ये आपके 12 हो गया। एंडोस्पर्म होता है थ्री एन और थ्री एन है तो 12 को 3 से इंटू करोगे तो कितना आ जाएगा, 36। एम्ब्रायो आपके होता है कैसा, टू एन, तो टू एन है तो यहाँ आपके आ जाएगा 24, तो यहाँ आपके आंसर आएगा 12, 36 एंड 24, तो यहाँ आपके हो जाएगा कौन सा, सेकंड। तो बेटा अगर अपन बात करें तो बहुत ही शानदार आपके क्या रहा, पेपर रहा, कंप्लीटली एनसीईआरटी बेस्ड, एक एक कॉन्सेप्ट जो है उसको आपको क्या करवाया गया है, क्लियर करवाया गया है। I hope आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। फिर भी कोई दिक्कत हुई तो सारे डाउट्स आपने सॉल्व कर लिए हैं बेटा। इसी तैया-, इसी तरह से पूरी तैयारी को अपने कंटिन्यू बनाए रखें, बॉस के मोटिवेशन में, टीचरों के मोटिवेशन में रहें, बॉस से कांटेक्ट करते रहें, मोटिवेटेड होते रहें और अपनी अच्छे रिजल्ट और अच्छी रैंक को आप क्या करें, सुनिश्चित करें। ओके बेटा, thank you. जय CLC, जय जय CLC, जय जय CLC. Thank you.